Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे MPS शेयर के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डेटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल्स जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिए। तो देखिए, आज के डे पे अभी तक ये शेयर आपका हाई गया है 1150 एंड आज के डे पे अभी तक ये शेयर आपका लो गया है 1070.05 एंड आज के डे पे अभी तक इस शेयर ने लगभग रिटर्न दिया है 4.71% एंड अभी इस शेयर का जो प्राइस चल रहा है वो आपका चल रहा है लगभग 1131, 1132 इसी रेंज पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है रुपीस 1938.43 करोड़, एंटरप्राइज वैल्यू है रुपीस 1893.17 करोड़ एंड पीई रेशियो है 24.23। इस कंपनी के ऊपर आज के डेट पे किसी भी तरीके का कुछ भी डेप्ट नहीं है। कंपनी बिल्कुल ही एक आपका डेप्ट फ्री कंपनी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। एंड कंपनी के पास अभी कैश है रुपीज़ 45.27 करोड़। इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees 46.77, return on equity है 20.87% एंड आरओसीई है 29.08%, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा ही है। ये जो कंपनी है MPS, इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है 68.34%, पब्लिक का होल्डिंग है 27.22%, एफआईआई का होल्डिंग है 3.84% एंड डीआईआई का होल्डिंग है 0.6%। अगर किसी भी कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग 40% और उससे ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे 40% से ज़्यादा ही है। और एक चीज़ देखिए, ये जो आपका 68.34% प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, इसमें कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है। प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और इस कंपनी में मार्केट के दिग्गज इन्वेस्टर मुकुल अग्रवाल सर ने 86.40 करोड़ का होल्डिंग करके रखा हुआ है दिसंबर 2022 तक जो डेटा मिल रहा है उस हिसाब से। ओके, और मार्केट के 100% एनालिस्ट इन्वेस्टर को ये शेयर आपका बाई सजेस्ट कर रहा है, जो कि आपका एक अच्छा बात है। और ये कंपनी हर एक ईयर पे अच्छा खासा आपका रेवेन्यू भी जनरेट करता है एंड कॉन्टिन्यूसली प्रॉफिट में भी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और इस कंपनी ने लास्ट एक साल के अंदर आपका रिटर्न दिया है 75.89% का, जो कि मेरे हिसाब से एक साल के लिए एक बहुत ही अच्छा रिटर्न है। और इस कंपनी ने अभी तक मैक्सिमम रिटर्न दिया है 963.19% का। ये जो कंपनी है MPS, ये कंपनी आपका मनी कंट्रोल का टेक्निकल के हिसाब से डेली चार्ट में देखिए क्या है। डेली चार्ट में ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार हम लोग वीकली चार्ट में भी देख लेंगे तो देखिए वीकली चार्ट में भी ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार हम लोग मंथली चार्ट में भी देख लेंगे तो देखिए मंथली चार्ट पे भी ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड वहाँ पर जाके इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज़ अच्छा सा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है। तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन डे का चार्ट ओपन कर लिया हूँ। तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे, ये आपका है 9 फरवरी 2023 का दिन। यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता दिखा था एंड इस कैंडल में सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया था, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। एंड आज के डे पे भी यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता दिखा। एंड डेली चार्ट के हिसाब से अभी ये शेयर आपका 50 डेज, 100 डेज एंड 200 डेज तीनों मूविंग एवरेज का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे देखिए आपका अबव 60 है और एमएसीडी भी देखिए आपका जीरो पॉइंट से ऊपर ही है। मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन दिखा रहा है। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है अराउंड आपका रुपीज़ 1130। अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को बाई किया जाए तो मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म में ये शेयर आपका रुपीज़ 1300 का जो टारगेट है इसको भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कॉन्सल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ और मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा शेयर टेक्निकली कैसा है, कौन सा शेयर फंडामेंटली कैसा है। तो आज के लिए इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।